गाइस देखो लगभग अडानी ग्रुप के दो स्टॉक्स में बहुत बड़ी खबर आई है, शेयर होल्डर्स को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो सकता है, छोटा मोटा अमाउंट नहीं है। उसी खबर के कारण अडानी ग्रीन में आज के डेट में आपको 8% तक का तेज़ी देखने को मिला। पहले तो इतना ज़्यादा नहीं था, क्योंकि पहले अगर आप देखोगे तो यस्टरडे तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली थी, लेकिन आज खबर आते ही यहाँ पर स्टॉक्स में एक बहुत अच्छी रिकवरी देखने को मिली। लेकिन फिर भी अगर हम देखेंगे तो जहाँ पर बाजार था और अभी है तो उसके बीच में केवल 2 से ढाई परसेंट का डिफरेंस है। लेकिन हाँ, रिकवरी लिया और काफ़ी बड़ा रिकवरी लिया है। देखो खबर क्या है वहाँ पर, पहले समझो। यहाँ पर अबू धाबी ने यहाँ पर 2 बिलियन डॉलर का अडानी ग्रुप में पैसा डाला है। आपने देखा होगा कि अडानी ग्रीन, अडानी पावर, मतलब अडानी गैस, ये सारे स्टॉक्स में बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, जो कि लगभग 40% से 50% तक का गिरावट देखने को मिला था। खबर क्या आया है कि लगभग कुछ प्रॉब्लम देखने को मिला है और अकाउंट सीज कर दिया गया था। आपने सुना होगा ये खबर आया था, और जिनके कारण अडानी के सारे स्टॉक्स बहुत तेज गिर रहे थे, बहुत तेज गिर रहे थे, और वही इन्वेस्टमेंट यहाँ पर दोबारा आ रहा है, जहाँ पर बहुत बड़ा पैसा डाला जा रहा है, जिनके कारण दो स्टॉक हैं बहुत तेज भाग रहे हैं। दो कौन सी कंपनी है पहले तो उसका नाम बता दूँ ताकि शेयर होल्डर्स को प्रॉब्लम ना हो। ध्यान से देखिएगा, ये जो है 3850 करोड़ का इन्वेस्टमेंट अडानी ग्रीन में हो रहा है, 3850 करोड़ का इन्वेस्टमेंट जो है अडानी ट्रांसमिशन में हो रहा है, और यहाँ पर 7700 करोड़ का यहाँ पर अडानी इंटरप्राइज में आपको देखने को मिला। तो इसमें से आप एक दो स्टॉक चूज़ कर सकते हो, हालांकि सभी में पैसा लगाना ज़रूरी नहीं है, सही है। अब आपके पास एबिलिटी है तो सभी खरीद लीजिए। जैसे कि बहुत सारे लोग क्या होता है कि सर पैसा है ही नहीं मेरे पास, मैं एक ही कंपनी में पैसा लगा सकता हूँ, तो ये तीनों, तीनों में से किसी में लगाओ चलेगा, नहीं तो आपके पास है अच्छा खासा कैश है तो आप तीनों में लगा सकते हो। तो ये जो प्रपोजल दिया जा रहा था फंड रेस करने के लिए, तो इसका डेट था, आज का डेट था, यहाँ पर देख लीजिए अप्रैल एट 2022, और इसके कारण ही आज के डेट में ये सारे स्टॉक्स में तेजी देखने को मिली। और हालांकि ये डेट सबको पता था पहले से, इस वजह से यस्टरडे मतलब एक दिन पहले एक थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला, कारण कुछ भी नहीं था। अब प्रॉफिट बुकिंग देखने से हुआ क्या कि बहुत सारे लोग नीचे में माल खरीद लिए, अब नीचे में माल खरीदे जिनको अवेयरनेस था, और उसी तरीके से जैसे ही खबर आया तो स्टॉक ऊपर अपने असली लेवल पर आ चुका है। ये जो पैसा आ रहा है ना, इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी से पैसा आ रहा है, मतलब बहुत बड़े प्लेयर है, इस वजह से यहाँ पर एक ही बार बहुत बड़ा पैसा पंप किया जा रहा है। इनको देखो बहुत ज़्यादा पैसे की जरूरत भी पड़ती है, क्योंकि इनका इन्वेस्टमेंट करने का जो कैश है इनके पास होता नहीं ज़्यादातर। कंपनी प्रॉफिट कर रही है, एक अच्छे लेवल पर प्रॉफिट कर रही है, और भारत में अगर आप देखोगे तो आजकल के डेट में मतलब रिलायंस इंडस्ट्री से भी अच्छा रिटर्न देने वाला ग्रुप हो चुका है। अब आप इसको बोल सकते हो अडानी ग्रुप यहाँ पर। लेकिन अगर आप ध्यान दोगे अडानी इंटरप्राइज से या अडानी ट्रांसमिशन से ज़्यादा अच्छा रिटर्न आपको अडानी ग्रीन ही निकाल के दे रहा है। लंबे समय की बात करते हैं तो लंबे समय में इसने अडानी इंटरप्राइज ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दे रखा। तो अब ये थोड़ा थोड़ा क्या है कि जितने लोगों ने लंबे समय से खरीद रखा था उनको ये बड़ा रिटर्न मिल रहा है। लेकिन अडानी ग्रीन क्या है कि लंबे समय मतलब जो पुराने लोग नहीं, जो नए लोग हैं उनको भी प्रॉफिट दे रहा। सपोज मान लीजिए कि जो लोग पिछले एक साल से जुड़े हुए हैं, दो साल से या तीन चार साल से जुड़े हुए, तो उनको तो बहुत अच्छा हज़ारों परसेंट का रिटर्न मिल रहा होगा। अब अडानी इंटरप्राइज देखो तो ये भी बहुत बड़ी कंपनी जिसने थर्टी फाइव थाउजेंड परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया है नाइनटीन नाइनटी नाइन से, मतलब पिछले मान लो कि बीस बाईस सालों में इसने भी बहुत बड़ा रिटर्न निकाल के दिया। एक चीज़ याद रखिएगा, पैसा लगा रहे हो तो आप ये सोच के मत लगाइएगा, बहुत सारे लोगों का मतलब लोगों का एक थिंकिंग पैटर्न होता है कि रिलायंस इंडस्ट्री है, दुनिया के सबसे बड़े व्यक्ति है इंडिया के, तो इनकी कंपनी में पैसा लगाओ कुछ नहीं होगा। मैं आपको बोल रहा हूँ कल के डेट में अगर बिजनेस में लॉस होता है तो इंसान अपने पैकेट से नहीं लगाता। इसी तरीके से अडानी इंटरप्राइज में अगर आप सोच रहे हो कि बहुत बड़ी कंपनी, बहुत बड़ा ग्रुप है भाई, अब तो अडानी अडानी आप इसी को खरीदो इसी को खरीदो, तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि कुछ भी करने से पहले एक बार देख लो, गिरावट कहीं पर भी हो सकती है। जैसे देख लो ये गिरावट देख रहे हो, किसी की भी हालत ख़राब हो जाएगी ये गिरावट को देखकर, क्योंकि ये छोटा मोटा गिरावट नहीं था। नब्बे परसेंट का गिरावट आपको देखने को मिला था, वो भी पता है कितने दिनों में, बस कुछ ही महीनों में नब्बे परसेंट। यहाँ का चार्ट पैटर्न भी अगर आप देखोगे ना तो आपको डर लगेगा। यहाँ पर देख लो कितनी तेज़ी से गिरावट हुई थी, सोचने समझने तक का भी वक्त नहीं था यहाँ पर। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आज खबर अच्छी है, जैसे एच डी एफ सी और H, H D F C bank में और हाउसिंग डेवलपमेंट में अच्छी खबर आई मर्ज की, तो दोनों स्टॉक्स में काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिली है कि नहीं है। अब फिर देखो दोनों वापस अपने पटरी पे आ रहे हैं। तो याद रखिए खबर अपनी जगह और प्रॉफिट अपनी जगह, तो सही चीज़ों में पैसा लगाओ। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अडानी ग्रुप गलत है, मैं आपको ये बोल रहा हूँ कल के डेट में क्या ये स्टॉक थर्टी या फिफ्टी परसेंट गिर जाएगा तो आप ऐसे स्टॉक्स में होल्ड करके रख पाओगे लंबे समय के लिए। केवल इसी कंपनी में नहीं, किसी भी कंपनी में अगर गिरावट होता है तो ये थिंकिंग पैटर्न आपके पास होना चाहिए। यहाँ पर कि ये केवल पहली बार गिरावट तो हुई नहीं है, यहाँ पर भी हुआ है, यहाँ पर भी बड़ा गिरावट देखने को मिला है, यहाँ पर भी बड़ा गिरावट हुआ है। यहाँ पर देखो कितना बड़ा गिरावट हुआ है, ये देखो एटी वन परसेंट का, एट्टी परसेंट का गिरावट एकदम कॉमन है ऐसे स्टॉक्स में। फिफ्टी परसेंट तो मैं आपको बोल रहा हूँ दिमाग में बैठा के ही रखो, स्टॉक Market है इतना तो नुकसान होना बनता है, याद रखो। अगर आप बाइक चलाते हो तो थर्टी फोर्टी के स्पीड में तो चलना बनता ही है कि नहीं, क्योंकि साइकिल नहीं चला रहे हो। उसी तरीके से यहाँ पर भी होता है, यहाँ पर भी एक अपनी स्पीड है गिरने और उठने का। और अडानी ग्रीन में खबर आई है कि लगभग इंडिया का सबसे बड़ा विंड टर्बाइन कौन बना सकता है, अडानी ग्रीन बना सकता है। तो हमें अडानी ग्रीन पे मुझे लगता है कि ज़्यादा फोकस रखना चाहिए। तो सोलर एनर्जी हो गया या फिर विंड एनर्जी हो गया, इनका डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। पेट्रोल जैसे जैसे महंगा होता जा रहा है, लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के पीछे भाग रहे हैं, एथेनॉल के पीछे भाग रहे हैं, ग्रीन हाइड्रोजन के पीछे भाग रहे हैं, क्योंकि भाई पेट्रोल काफ़ी ज़्यादा महंगा है, हम उसे बना नहीं सकते और ख़रीदने पर काफ़ी ज़्यादा महंगा है और ऊपर से टैक्स देना पड़ता है, हर जगह टैक्स। टैक्स की बात अलग है, टैक्स सरकार अगर लेती है तो भी चलेगा, भाई कमीशन इतने जगह देने पड़ते हैं, इतने जगह देने पड़ते हैं, उसकी वजह से भी पेट्रोल महंगा हो जाता है। याद रखो ये कमीशन का खेल भी बीच में होता है जिसके कारण। तो मैं आपको बताऊंगा कि अडानी ग्रीन जिस तरीके से अडानी ग्रुप ने बताया है कि लगभग दुनिया का मतलब इंडिया का सबसे बड़ा विंड टर्बाइन अडानी ही बनाएगा, तो उसमें मुझे लगता है कि अडानी ग्रीन का ही सबसे बड़ा हाथ हो सकता है। और एक चीज़ याद रखिए, ये सभी कंपनियों का ना Market कैप काफ़ी बड़ा हो रहा है, तो मेरे हिसाब से बहुत बड़ा पैसा ना डालें, क्योंकि अब अगर आप सोच रहे हो कि इसी स्पीड से भागता रहेगा स्टॉक्स तो नहीं है, ये सारे स्टॉक्स में एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा और आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए भी तैयार रहना होगा। सभी कंपनी अच्छी हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ कोई भी खराब है, लेकिन एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को तो जरूर मिलेगा अभी।
आपको उसके लिए भी बिल्कुल तैयार रहना है चारों तरफ से। देखो ये है अडानी ग्रीन की बात करते हैं तो इसका Market कैप अगर आप देखोगे तो three lakh sixty three thousand है, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, बहुत बड़ा है, बहुत ही बड़ा है। अभी देखो अडानी पावर का ही लगभग नाइन्टी थाउजेंड के पास पहुंच चुका है। तो ये सारे स्टॉक्स के जो Market कैप है ना बहुत बड़े होते जा रहे हैं। तो आपको ऐसे स्टॉक्स में अगर आप सोच रहे हो कि ये स्टॉक्स आपका पैसा जो है हर साल डबल करेगा, तो मैं आपको बोलूँगा थोड़ा आराम से धीरे धीरे, बहुत ज़्यादा आप रिटर्न नहीं देने वाला। हो सकता है कि हर साल भी अगर हम लेके चलते हैं तो लेकिन अच्छा रिटर्न निकाल के देगा, जैसे थर्टी परसेंट से लेकर सिक्सटी परसेंट तक आपको रिटर्न निकाल के दे सकता है। क्योंकि स्टॉक का अगर आप पीई अभी देखेंगे तो एट नाइन्टी फोर का है, जो कि शेयर के प्राइस से मुझे लगता है कि थोड़ा अब ज़्यादा है, थोड़ा सा अभी हमें रुक जाना चाहिए यहाँ पर। स्टॉक महंगा हो रहा, लगभग ढाई हज़ार रुपये पहुंच चुका है। कंपनी का फेस वैल्यू दस रुपये है। कंपनी कभी भी आपको मतलब एक खुशखबरी दे सकती है कि जितने भी शेयर होल्डर्स ने शेयर खरीद रखे हैं उनको एक के बदले पाँच या दो या फिर दस शेयर मिल सकता है, बोनस मिल सकता है, आपको स्टॉक स्प्लिट मिल सकता है, कुछ भी मिल सकता है। ये बोनस, स्टॉक स्प्लिट, इसी को हम डिविडेंड भी बोलते हैं, लेकिन ये अनदर फॉर्म में आता है और डिविडेंड एक अलग फॉर्म में आता है। लेकिन ये सारी चीज़ें होते हैं डिविडेंड। अभी जिनके पास कैश नहीं होता, लिक्विडिटी नहीं होता, वो इस तरीके से डिविडेंड देते हैं। तो कभी भी ये खबर आ सकती है कि अडानी ग्रुप में, मैं केवल फोकस नहीं कर रहा हूँ कि अडानी ग्रीन, नहीं नहीं, नहीं, मैं सारे स्टॉक्स में बोल रहा हूँ, कभी भी जिसका फेस वैल्यू पाँच रुपये दस रुपये का कभी भी आ सकता है। तो मैं आपको बोलूँगा ये सारे स्टॉक्स में आज नहीं तो कल आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेंगे और फिर ये नीचे जाते हुए नजर आएंगे और उसके फिर बाद लंबे समय तक कंसोलिडेट करेगा। याद रखो कंटिन्यू भागने नहीं वाला, हाई पे खरीदोगे तो कभी भी नुकसान होगा। और मैं सारी कंपनियों की बात कर रहा हूँ, पूरे ग्रुप के बारे में बोल रहा हूँ, केवल एक इंडिविजुअल को नहीं बोल रहा हूँ। फिर भी मैं आपको बोलूँगा कंपनी अच्छी है, लंबे समय के लिए कोई तकलीफ नहीं है, शॉर्ट टर्म वाले को प्रॉब्लम हो सकता है। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री में ओपन होगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।